यस, चलते हैं बच्चों, आगे चलते हैं। हमारा टॉपिक अगला होगा methods of preparation of haloarene. अभी तक हेलो एल्केन बना रहे थे, अब क्या बनाने जा रहे हैं? हेलो एरीन बनाने जा रहे हैं, ठीक है। अब हम लोग हेलो एल्केन खत्म कर दिए। हेलो एल्केन बनाने का जितना तरीका था, लास्ट मेथड हमने क्या देखा? Halogen exchange. अब इसके बाद क्या आता है? Method of preparation of haloarene. अब हम लोग हेलो एरीन बनाना सीखेंगे, ठीक है बच्चों। तो देखते हैं सबसे पहले कहां से बनाना है बच्चों? From benzene. कहां से बनाना है? From benzene. Benzene से बनाते हैं सबसे पहले, क्योंकि बेंजीन ही एरोमेटिक कंपाउंड होता है। तो बेंजीन से बनाने के लिए रिएजेंट क्या चाहिए ये दिमाग में रखना है आपको। कोई भी लेविस एसिड चाहिए। क्या चाहिए? Lewis acid. अब समझेंगे लेविस एसिड क्या होता है। तो लेविस एसिड क्या होता है, ध्यान समझना। इसको समझने के लिए क्लास 11 से आपको यही चीज बताता जा, बताया जा रहा है। A for acid, A for acceptor of electron. जो इलेक्ट्रॉन एक्सेप्ट करते हैं उनको क्या कहा जाता है? एसिड कहा जाता है। एज पर लेविस, लेविस के हिसाब से एसिड वो हैं, वैसे कोई भी केमिकल सब्सटेंस, वैसे कोई भी केमिकल स्पीसीज जो इलेक्ट्रॉन एक्सेप्ट करते हैं, लेते हैं, जिनके पास इलेक्ट्रॉन की कमी होती है, जिनको हम इलेक्ट्रोफाइल्स भी कह सकते हैं। क्या कह सकते हैं? जिनको इलेक्ट्रॉन की चाहत होती है, फाइल मतलब लविंग, इलेक्ट्रो मतलब इलेक्ट्रॉन, जिनको इलेक्ट्रॉन की चाहत होती है उनको लेविस एसिड कहा जाता है। तो लेविस एसिड यही होता है। अब अगर हम आपसे कहें कि A L C L three जो है यह भी एक एसिड है, तो आप विश्वास करेंगे? अब बहुत बच्चे पूछते हैं कि सर ये एसिड कैसे है। तो देखो बच्चों, एल्यूमिनियम जो है, एल्यूमिनियम का एटॉमिक नंबर जो होता है वो तेरह होता है, दो कॉमा आठ कॉमा तीन, यानी इसके आउटर मोस्ट में तीन इलेक्ट्रॉन है, एक, दो और तीन है, ठीक है। तो तीन इलेक्ट्रॉन है, नीचे दिखाते हैं ज्यादा बेटर समझ में आएगा। तो जब ये तीन क्लोरीन के साथ जुड़ेगा तो क्लोरीन के पास सात है आउटर मोस्ट में, क्योंकि क्लोरीन का एटॉमिक नंबर सत्रह है, दो कॉमा आठ कॉमा सात, तो सात इलेक्ट्रॉन। तो क्लोरीन आठ पूरा करना चाहेगा तो एल्यूमिनियम से शेयरिंग करेगा। इस प्रकार ये क्लोरीन का भी आठ हो गया, इसका भी आठ हो गया, इसका भी आठ हो गया। और एल्यूमिनियम के पास तीन था तो तीन क्लोरीन से शेयर किया तो तीन और तीन कितना हो गया, छह। तो क्लोरीन यानी कॉर्नर एटम्स का ऑक्टेट तो पूरा हो गया, क्या सेंट्रल एटम का ऑक्टेट पूरा हुआ? जवाब है नहीं। इसका मतलब क्या ये इलेक्ट्रॉन की चाहत रखता है? इसके पास दो इलेक्ट्रॉन की कमी है कि नहीं है? है। कितना कमी है? तो आप देखेंगे तो क्या पाएंगे कि इसके पास डेफिशिएंसी है, कमी है। कितने इलेक्ट्रॉन की कमी है? तो दो इलेक्ट्रॉन की अभी भी कमी है, और इसलिए कमी को पूरा करने के लिए ये इलेक्ट्रॉन की चाहत रखता है। और वैसा स्पीसीज जो इलेक्ट्रॉन की चाहत रखते हैं उनको इलेक्ट्रोफाइल्स कहा जाता है। तो A L Cl three जो आप ले रहे हैं, एनहाइड्रस मतलब होता है सूखा, ड्राई। आपको यहां पर भी कोई भी रिएजेंट लेना है, वैसा कोई कोई जरूरी नहीं है कि सर ने यही लिया है तो हमको यही लेना है। आप ऐसा कोई भी लेविस एसिड ले सकते हैं, पर बेटर यही होते हैं। एल्यूमिनियम क्लोराइड ले लें या फिर F E C L three ले लें। F E C L three लेने की जरूरत नहीं है। आप अगर F E C L three की बात करें तो थोड़ा सा उसके बारे में भी समझा दें। ये बात तो A L C L three के लिए हो गया, इसको कहीं कॉपी में नोट डाउन करेंगे, दाहिना साइड में लाइन खींच करके लिखेंगे कि ये A L C L three electrophile कैसे है, ये एसिड कैसे है। ये मैंने समझाया कि A L C L three acid कैसे है, क्योंकि ये इलेक्ट्रॉन एक्सेप्ट कर सकता है क्योंकि इसके पास इलेक्ट्रॉन की कमी है सेंट्रल एटम पर ही। उसके बाद ये F E C L three कहां से आता है, तो एक्चुअल में आप जो कैटलिस्ट लेते हैं, आप यहां आयरन भी ले सकते हैं। तो टू एफ ई और थ्री सी एल मिलते हैं, थ्री सी एल मिलते हैं तो क्या बन जाते हैं, two F E C L three, यानी कि तीन क्लोरीन, तीन क्लोरीन के मॉलिक्यूल आप ले रहे हैं, तीन क्लोरीन के मॉलिक्यूल आप ले रहे हैं और दो आयरन ले रहे हैं। आप इसके सब, सब कुछ नहीं लेकर खाली आयरन भी इसमें डाल देंगे तो ये अपने आप काम बन जाएगा, क्योंकि आयरन और यहाँ पर जो क्लोरीन आप लिए हैं तो ये आप जैसे ही खाली आयरन डालेंगे तो आयरन और ये क्लोरीन मिलकर क्या करेगा, रिएक्ट करके अपने आप F E C L three बना लेगा। तो आप या तो एनहाइड्रस A L C L three डालें या आप आयरन डालें। आयरन डालते ही क्या करेगा, ये क्लोरीन के साथ मिल करके ये आयरन इस प्रकार से F E C L three बन जाता है। तो इसको भी अपने कॉपी में कहीं पर जगह देंगे कि ये F E C L three कहां से आया। तो या तो आप A L C L three पूरा का पूरा ले लें या फिर आप खाली आयरन डाल दें, बाकी आयरन अपना काम खुद कर लेगा, अपने आप को आयरन क्लोरीन के साथ रिएक्ट करके ये अपने आप को लेविस एसिड बना लेगा। तो कभी भी अगर आपको बेंजीन से आपको हेलोएरीन बनाना हो तो उसके लिए क्या रिएजेंट चाहिए, या तो एनहाइड्रस F E C L three और या फिर आयरन का टुकड़ा चाहिए। अगर बी are to लेंगे तो ब्रोमीन के साथ आयरन मिल करके इसी प्रकार से टू एफ ई और थ्री बी are to मिलकर two F E B R three बन जाता है। तो आपको F E B R three लेने की जरूरत नहीं है, F E C L three लेने की जरूरत नहीं है, खाली आयरन डालने की जरूरत है। आयरन क्लोरीन के साथ रिएक्ट करके इस प्रकार से F E C L three अर्थात एक लेविस एसिड, आयरन ब्रोमीन के साथ मिलकर के F E B R three इस प्रकार एक लेविस एसिड बना लेता है, अपने आप बना लेता है। तो किसी बच्चे के मन में सवाल आएगा कि अच्छा यहाँ क्लोरीन है इसलिए F E C L three लेना है, यहाँ ब्रोमीन है इसलिए F E B R three लेना है। अबे लेना नहीं है, तुम आयरन डाले हो और आयरन डाल करके ब्रोमीन के साथ रिएक्ट करके वो खुद ही F E B R three बना लिया है। तुम अगर यहाँ F E C L three लिख दोगे तो उससे क्या हो जाएगा, तुम्हारे हिसाब से थोड़े रिएक्ट करेगा। समझ रहे हो ये F E B R three कहां से आता है, तो ये समझने की जरूरत है। ओके, now.
अब कहने का मतलब है कि जब बेंजीन को क्लोरीन के साथ रिएक्शन कराएंगे in presence of AlCl3 तो क्या बन जाएगा, ये जो आपके पास बेंजीन है इस बेंजीन में जाकर के कहीं पर एक जगह पर क्लोरीन जुड़ जाएगा। और साथ में आपको अगर इतना थोड़ा बहुत केमिस्ट्री का ज्ञान हो तो आपको पता होना चाहिए कि ये जो बेंजीन होता है इसका फॉर्मूला सी सिक्स एच सिक्स होता है, और यहां पर जो आया है वो C six H five C L आया है। जब तक बेंजीन से एक हाइड्रोजन नहीं हटेगा तब तक भैया मेरे क्लोरीन कैसे जुड़ेगा, क्योंकि हर कॉर्नर पर कार्बन तो है बेंजीन के, और सभी कार्बन चार चार बॉन्ड बना रखा है, क्योंकि हर कॉर्नर पर कार्बन और कार्बन के साथ एक एक हाइड्रोजन होता है, कुछ इस प्रकार से। आप अगर थोड़ा बहुत इलेवेंथ पढ़े होंगे तो आपको इतना पता होना चाहिए कि बेंजीन में जो कार्बन होते हैं वो इस प्रकार से होते हैं, ऑल्टरनेट में डबल बॉन्ड इस प्रकार से होते हैं, और सभी कार्बन के साथ एक एक हाइड्रोजन होता है, यही होता है बेंजीन। और इसीलिए बेंजीन का फॉर्मूला होता है सी सिक्स एच सिक्स। अब मेरे भाई सभी कार्बन जब चार चार बॉन्ड बना रखा है तो जब तक यहां से हाइड्रोजन नहीं हटेगा तब तक यहां पर हैलोजन कैसे किसी कार्बन पर आएगा, कार्बन तो चार ही बॉन्ड बना सकता है ना। इसीलिए आपको समझना चाहिए कि यहां से एक हाइड्रोजन जब तक नहीं हटेगा या यहां से हाइड्रोजन नहीं हटा होगा तो क्लोरीन कहां से आएगा, यानी यहां से जो हाइड्रोजन हटा होगा सो, और दो क्लोरीन में से तो एक ही क्लोरीन यूटिलाइज हुआ है, तो एक क्लोरीन बचा सो और एक हाइड्रोजन बचा सो, ये दोनों मिलकर क्या बना लेंगे, HCl बना लेंगे। क्या बना लेंगे, HCl बना लेंगे, यानी HCl क्या होगा आपका बाई प्रोडक्ट होगा। आशा करते हैं आपको दिखाई दे रहा होगा। तो सी सिक्स एच सिक्स से क्या हो गया, C six H five C L, और एक हाइड्रोजन बेंजीन रिंग से जहां से निकला वहां पे क्लोरीन गया, तो एक क्लोरीन बचा सो और एक हाइड्रोजन बचा सो, क्या हो जाएगा, HCl हो जाएगा। थोड़ा सा आपको हम और एक बात समझाना चाहते हैं कि जब हम एल्केन के साथ क्लोरीन का रिएक्शन कराते थे तो C H four plus C L two लेते थे, तो वहां पर खाली सनलाइट से काम चल जाता था। वहां पर क्या होता था, खाली एच न्यू लेते थे, सनलाइट लेते थे, और ऐसा करने से क्या हो जाता था, सी एच थ्री सी एल और साथ में एच सी एल बन जाता था। कब, एल्केन के साथ एल्केन से हेलो एल्केन बनाते थे, तो जब एल्केन का हेलोजिनेशन करते थे तो हेलो एल्केन बनाने के लिए सिर्फ सनलाइट की जरूरत होती थी, इतना एडवर्स कंडीशन, इतना एक्सट्रीम कंडीशन, इतना कैटलिस्ट लेने की जरूरत नहीं होती थी। ध्यान से समझने की जरूरत है, थोड़ा पीछे का समझिए। जब एल्केन से हेलो एल्केन बना रहे थे तो खाली सनलाइट से काम चल जा रहा था, हाँ, लेकिन जब बेंजीन से क्लोरोबेंजीन बना रहे हैं तो खाली सनलाइट से काम नहीं चल रहा है, आपको एक कैटलिस्ट की आवश्यकता पड़ रही है। तो कोई पूछेगा कि डिफरेंस क्या है एल्केन से हेलो एल्केन का हेलोजिनेशन करके हेलो एल्केन बनाने में और एरीन का हेलोजिनेशन करके हेलो एरीन बनाने में क्या फर्क है? तो जवाब है कि इसको बहुत नॉर्मल कंडीशन पर ही ये रिएक्ट कर जाता है, जबकि इसको बहुत हार्श कंडीशन चाहिए होता है, कैटलिस्ट चाहिए होता है, एक लेविस एसिड के रूप में कैटलिस्ट चाहिए होता है, जिसकी मदद से ही ये क्या होता है, एरीन में हैलोजन जाकर के जुड़ता है। छोटी-छोटी बातों को समझते जाएं, रटे नहीं।
सिमिलरली जहां Cl2 की जगह Br2 लिए हैं तो या तो एनहाइड्रस AlCl3 लीजिए या FeCl3, समझा चुके हैं। इसी प्रकार तुम जैसे ही एनहाइड्रस AlCl3 डालोगे या आयरन डालोगे तो वो आयरन ब्रोमीन के साथ रिएक्ट करके FeBr3 बन जाएगा। तो बेंजीन उसी प्रकार से क्या हो जाएगा, यहां पर क्या बन जाएगा बताइए, आप खुद बता सकते हैं कि बेंजीन रिंग पर ब्रोमीन कहीं पर आ जाएगा और साथ में क्या बन जाएगा, HBr बन जाएगा। क्या बन जाएगा, HBr बन जाएगा। क्यों? क्योंकि बेंजीन से एक हाइड्रोजन निकला होगा सो, और एक ब्रोमीन है सो HBr बन जाएगा। चलिए इतना बात को नोट कीजिए, इसको भी कहीं कॉपी में लिखिएगा कि एल्केन से हेलो एल्केन कैसे बनता है। यहां लिख लीजिएगा एच न्यू लिखे हैं, इसका मतलब सनलाइट होता है, तो खाली सनलाइट पर्याप्त है रिएक्शन करवाने के लिए, जबकि एरोमेटिक से हेलोएरिन बनाना हो तो उसके लिए कैटलिस्ट की जरूरत पड़ती है, क्योंकि एक्सट्रीम कंडीशंस होता है। चलिए तो इसको नोट डाउन करेंगे, इसका स्क्रीनशॉट ले लेंगे, वीडियो को पॉज करेंगे, लिखेंगे, आगे चलेंगे हम इसके बाद। ओके, एक बात और, यहां से बच्चे परेशान रहते हैं, एग्जाम में क्वेश्चन आ जाएगा और ब्रैकेट में ऐसा लिख देगा तो फंसना नहीं है, क्वेश्चन एकदम फोड़ करके आना है। कैसे? अगर मान लीजिए यही बेंजीन लिख दिया और बी आर टू लिख के भेज दिया और तुमको एग्जाम में दे दिया कंप्लीट द फॉलोइंग ए और B and which will be, which will be major और माइनर, तो आप बच्चे छोड़ के आ जाते हैं, परेशान हो जाते हैं। आप, आप क्या लिख के आ जाते हैं, आप सोचते हैं कि बी आर टू है तो क्या बनेगा, ब्रोमोबेंजीन बनेगा, और ब्रोमोबेंजीन प्लस क्या हो जाएगा। आप सोच रहे होंगे, अगर, अगर तुम सोच रहे हो कि ब्रोमोबेंजीन बन जाएगा और साथ में क्या बन जाएगा, एच बी आर बन जाएगा, तो सोच तुम ठीक ही रहे हो, लेकिन गलत है ये, क्योंकि यहां पर जो ब्रोमीन है एक्सेस मात्रा में है, बहुत ज्यादा क्लोरीन आपने लिया है, तो जब बहुत ज्यादा क्लोरीन लिए हैं तो अगर आपके हिसाब से ये प्रोडक्ट बनना चाहिए तो ये आंसर गलत है। इसके हिसाब से प्रोडक्ट क्या बनना चाहिए, जब आप ये एक्सेस मात्रा में लिए हैं तो एक्सेस मात्रा में होने की वजह से क्या बनेगा, बेंजीन रिंग पर दो जगह जाके ब्रोमीन जुड़ेगा, एक बार ब्रोमीन यहां जुड़ेगा और उसके हिसाब से एक बार ऑर्थो पर जाकर के ब्रोमीन जुड़ेगा। एक और संभावना है कि ब्रोमीन जो है वो एक बार यहां पर मान लीजिए जुड़ा है तो इसके रेस्पेक्ट में पारा पोजीशन पर जाकर जुड़ेगा। यहां पर इसके रेस्पेक्ट में ब्रोमीन यहां जुड़ा है, ऑर्थो पोजीशन पर जुड़ा है, इसलिए इसका नाम होगा ऑर्थो के लिए ओ, और दो बार ब्रोमीन है इसलिए लिखेंगे ओ डाई ब्रोमो बेंजीन। क्या लिखेंगे इसको, ऑर्थो डाई ब्रोमो बेंजीन। और यहां पर इसके रेस्पेक्ट में पारा पोजीशन पर ब्रोमीन है तो इसको बोलेंगे पी ब्रोमो बेंजीन। क्या बोलेंगे, पी ब्रोमो बेंजीन बोलेंगे। आप लोग ऑर्थो मेटा पारा समझते हैं। अगर बेंजीन रिंग में कहीं भी कुछ जुड़ा हुआ है, सपोज that यहां पर मिथाइल ग्रुप जुड़ा हुआ है, तो इसके रेस्पेक्ट में क्लॉकवाइज या एंटी क्लॉकवाइज चलिए, इसको छोड़ करके पहला कार्बन जो होता है वो ऑर्थो पोजीशन कहलाता है, दूसरा पोजीशन जो होता है वो मेटा पोजीशन कहलाता है, और तीसरा पॉइंट जो होता है वो पारा पोजीशन कहलाता है।
सिमिलरली एंटी क्लॉकवाइज चलेंगे तो ये ऑर्थो पोजीशन कहलाता है, ये वाला जो होता है ये मेटा पोजीशन कहलाता है, ये पारा कहलाता है। अब इसमें भी रटना नहीं है। अगर मान लीजिए कि क्लोरीन सपोज that यहां पर लगा हुआ है सी एच थ्री मान लीजिए, तो इसके रेस्पेक्ट में ये वाला ऑर्थो हो जाएगा, ये मेटा हो जाएगा, ये पारा हो जाएगा, ये ऑर्थो हो जाएगा, ये मेटा हो जाएगा। तो रटना नहीं है कि सर ने यहां पे लिख दिया भैया ऑर्थो मेटा पारा, तो जहां पर कोई चीज जुड़ा रहेगा उसके रेस्पेक्ट में ऑर्थो मेटा पारा होता है। और जो पारा वाला जो पोजीशन होता है वो सबसे ज्यादा स्टेबल होता है। क्यों? क्योंकि यहां पर जो ब्रोमीन के पास जो तीन तीन लोन पेयर आप देख रहे हैं, इसके पास जो इलेक्ट्रॉन होगा, हेलोजन है ना, ग्रुप 17 का है, तो लोन पेयर लोन पेयर बहुत दूर है, 180 डिग्री पर है। तो जब 180 डिग्री पर है तो इसका इस पर कोई प्रभाव नहीं होगा, इसका इस पर कोई प्रभाव नहीं होगा, ये दोनों एक दूसरे से मैक्सिमम डिस्टेंस पर है, तो मैक्सिमम स्टेबिलिटी अटेंड करेंगे ना प्यारे। इसका इस पर कोई प्रभाव नहीं, इसका इस पर कोई प्रभाव नहीं, इसका मतलब जितना दूर रहेंगे उतना स्टेबल रहेंगे। लेकिन यहां पर क्या है, यहां पर ब्रोमीन के पास तीन तीन लोन पेयर, यहां पर ब्रोमीन के पास तीन तीन लोन पेयर, समझ रहे हैं ना बात को। तो कहने का मतलब क्या है, लोन पेयर लोन पेयर नजदीक हो गया तो यहां पर स्टेरिक हिंड्रेंस होता है, रिपल्सन होता है, स्टेरिक हिंड्रेंस। जैसे आप सीट में बैठे हैं और एक सीट खाली है बगल में, बस में जा रहे हैं, दूसरा आदमी चढ़ेगा तो आपके बगल में खाली होते हुए भी नहीं बैठेगा, पीछे वाला सीट पूरा खाली है तो उसमें जाके बैठेगा। अब क्यों बैठेगा आप समझ लीजिए, या आप समझते हैं ये ह्यूमन फेनोमेना है, उसी प्रकार मॉलिक्यूल्स में भी यही होता है। जब यहाँ कुछ है तो वहां आने से परहेज करेगा, वो वैसे जगह पर जाना चाहेगा, एकांत जगह पर जाना चाहेगा, इसी को स्टेरिक हिंड्रेंस कहा जाता है। तो हमेशा पारा वाला जो होता है वो ज्यादा स्टेबल होता है। यानी कहने का मतलब है कि अगर एक्सेस में लिखा रहेगा तो एक ही कंपाउंड में दो बार हैलोजन जाकर के जुड़ेगा। अगर एक्सेस नहीं लिखा है, जैसे इसके पहले वाला सवाल अगर आप देखें, अपने कॉपी में भी आप देख सकते हैं, आपने नोट डाउन किया होगा, तो जब यहां सी एल टू या बी are to था तो एक्सेस में नहीं लिखा था, इसीलिए खाली एक ही जगह पर जाके जुड़ रहा था। लेकिन भैया मेरे जब एक्सेस में बोल देगा तो एक्सेस में बोलते हैं दिमाग कान खुला रखना है, एक्सेस बोलते ही आपको समझ जाना है कि एक रिंग में दो बार जाकर के जुड़ेगा। तो इस प्रकार आप बेंजीन से आप हेलो एरीन बना सकते हैं। ठीक है, फ्लोरो और क्लोरो वाला के लिए कहानी अलग है, उसके बारे में बाद में बात करेंगे। फिलहाल इसको यहां तक नोट डाउन करिए, फिर आगे बात करते हैं। ठीक है, इसका स्क्रीनशॉट लीजिए, वीडियो को पॉज करके बातों को लिखिए। चलते हैं आगे, चले आगे बच्चों अब। <clears throat> चलिए, तो ये तो हो गया बेंजीन का। अब आगे चलते हैं, अब ले लेते हैं, मान लीजिए एक साइड चेन हैलोजिनेशन लेते हैं। क्या लेते हैं? साइड चेन हैलोजिनेशन। ठीक है, मान लेते हैं ऐसा कुछ है तो इसको कैसे डील करेंगे। बेंजीन में सी एच थ्री लगा है, यानी इसको कहते हैं टॉलिन कहते हैं, या इसको बोलेंगे मिथाइल बेंजीन। क्या बोलेंगे इसको? Methyl benzene.
मिथाइल बेंजीन कहा जाता है इसको, या इसी को क्या कहेंगे, टॉलिन कहा जाता है। और ये टॉलिन को गर्म करना है और इसमें डाल देना है क्लोरीन तीन सौ तिरासी, यानी लगभग एक सौ दस डिग्री सेल्सियस तक इसको उबालना है क्लोरीन डाल करके, और लाइट का प्रेजेंस रखना है। तो ऐसा करने से क्या होगा, ध्यान समझिएगा। <clears throat> ऐसा करने से ये जो क्लोरीन है ये बेंजीन के कार्बन पर कहीं पर जाकर अटैक नहीं करेगा, क्योंकि यहां पर लाइट है, और जब लाइट रहेगा ना तो जो बेंजीन होता है इसमें जो बेंजाइलिक कार्बन होता है, देखो जो कार्बन बेंजीन से डायरेक्टली कनेक्टेड होता है, बेंजीन से, बेंजीन के कार्बन को नहीं, जो कार्बन बेंजीन से डायरेक्टली कनेक्टेड होता है, बता चुके हैं इसको बेंजाइलिक कार्बन कहा जाता है। तो आपका जो क्लोरीन है वो इस सी एच थ्री की जगह पर क्या हो जाएगा, C H two C L हो जाएगा, और साथ में क्या बाहर होगा, एच सी एल बाहर होगा। ऐसा क्यों हुआ? जब टॉलिन रहेगा और लाइट रहेगा तो ध्यान समझिएगा कि लाइट होने से ये जो बेंजाइलिक कार्बन होता है ये क्या होता है, sensitive towards light, sensitive towards light, light के प्रति काफी संवेदनशील होता है, और इसी कारण से जैसे ही लाइट पड़ेगा तो बेंजाइलिक कार्बन जो होता है फोटोसेंसिटिव होता है। पढ़े, पढ़ेंगे अभी केमिकल काइनेटिक्स में। तो यहां पर बेंजीन के कार्बन के मुकाबले ये बेंजाइलिक कार्बन जो होता है वो ज्यादा सेंसिटिव होता है, इसीलिए जब यहाँ पे लाइट रहेगा तो लाइट रहते ही ये जो क्लोरीन है ये बेंजीन के रिंग में कहीं ना जुड़ते हुए बेंजाइलिक कार्बन से जुड़ेगा, और बेंजाइलिक कार्बन से एक हाइड्रोजन को हटाकर ये क्या बन जाएगा, इसका नाम होगा one chloro one phenyl methane, या इसका नाम हो जाएगा क्लोरो फेनाइल मीथेन। क्या नाम हो जाएगा, नोमेनक्लेचर तो बता चुके हैं। ये एक कार्बन का होते हुए भी पेरेंट चेन बन जाएगा और ये छह कार्बन का होते हुए भी रिंग बन जाएगा, क्योंकि इसके साथ हैलोजन लगा है। और बेंजीन जब ब्रांच की तरह बिहेव करता है तो उसको बेंजाइल नहीं, उसको फेनाइल कहा जाता है। और इसीलिए क्लोरो भी आ गया और फेनाइल भी आ गया। तो क्लोरो का सी पहले आता है, फेनाइल का पी बाद में आता है, इसीलिए क्लोरोफेनाइल मीथेन कहेंगे इसको, ठीक है। इसी प्रकार से जब तीन सौ तिरासी और मान ले कि कार्बन चेन लंबा कर दें, तो लंबा कर दें तो क्या होगा, हमने कहा कि बेंजाइलिक कार्बन पर जाकर जुड़ेगा। तो इस हिसाब से अगर देखा जाए तो एक प्रोडक्ट क्या बनेगा, जो आपका ए प्रोडक्ट होगा वो ऐसा हो सकता है C H C H three और यहां पर आकर जुड़ गया क्लोरीन। एक और संभावना हो सकता है कि बेंजाइलिक कार्बन पर ना जुड़ते हुए बेंजाइलिक के जो बाद वाला कार्बन है यहां पर जाकर क्या जुड़ जाए, क्लोरीन जुड़ जाए और साथ में क्या बाहर हो जाए, एच सी एल बाहर हो जाए।
साथ में क्या बाहर हो जाए, HCl बाहर हो जाए। HCl नहीं दिख रहा है यहाँ पर, हटाओ इसको, बाई प्रोडक्ट है, इसको नहीं भी लिखेंगे तो चलेगा। साथ में HCl यानी टू HCl बाहर हो जाएगा। तो ये ध्यान देने की जरूरत है। और ये वाला जो बनेगा ये मेजर बनेगा, ये वाला ज़्यादा मात्रा में बनेगा, ये वाला जो बनेगा ये 56% के आसपास बनेगा, और ये वाला जो बनेगा ये उतना स्टेबल नहीं बनता है, इसलिए इसको ये 44% ही बनेगा। तो ध्यान देना है, जब अगर कार्बन चेन यहाँ लंबा करते जाए, बेंजीन से जो साइड चेन जुड़े हुए हैं, ये साइड चेन में बेंजाइलिक कार्बन पर क्लोरीन जुड़ने की चेष्टा ज़्यादा करेगा और इसमें जुड़ने की कोशिश वो कम करेगा। क्यों? क्योंकि यहाँ इस कार्बन पर अगर जुड़ता है तो स्टेबल ज़्यादा होगा, क्योंकि जब ये कार्बोकेटाइन बनेगा तो 2 डिग्री बताए हैं ना, जब यहाँ पर हैलोजन जुड़ा तो ये क्या बन गया, लास्ट कार्बन पर जुड़ा तो 1 डिग्री अल्काइल हैलाइड हो गया, और जब यहाँ पर जुड़ा तो क्या हो गया, 2 डिग्री अल्काइल हैलाइड हो गया। अब जब 2 डिग्री अल्काइल हैलाइड हो गया तो ये ज़्यादा अनस्टेबल है। ये वाला जो बना ये क्या बना, 2 डिग्री अल्काइल हैलाइड, और ये वाला जो बना वो क्या बना, 1 डिग्री। तो 2 डिग्री क्या होता है, ज़्यादा स्टेबल ना होता है, मोर स्टेबल। इसीलिए हम क्या बताएं कि जब भी कभी हेलो एल्केन बनना चाहेगा तो 3 डिग्री बनना चाहेगा, अगर 3 डिग्री नहीं बन पाएगा तो 2 डिग्री बनना चाहेगा, 2 डिग्री नहीं बन पाएगा तब जाके 1 डिग्री बनेगा। तो यहाँ 2 डिग्री भी बनने की संभावना है, 1 डिग्री बनने की भी संभावना है, इसीलिए वो कोशिश क्या करेगा, पहले 2 डिग्री बनाने का, इसीलिए ये वाला ज़्यादा बनेगा और वो वाला कम बनेगा, इसीलिए उसको माइनर प्रोडक्ट कह रहे हैं। और जो ए बन रहा है इसको हम लोग क्या कह रहे हैं, मेजर प्रोडक्ट कह रहे हैं। तो ध्यान देने की ज़रूरत है, साइड चेन क्लोरिनेशन या साइड चेन हैलोजिनेशन कैसे होता है, इस क्वेश्चन को नोट डाउन करिए, ठीक है। लाइट रहेगा तब, अगर डार्क रहेगा तो खेला अलग होगा। चलिए इसको नोट डाउन करिए, फिर आगे चलते हैं। तो बता दिए हैं कि ये वाला मेजर क्यों बनेगा, वो माइनर क्यों बनेगा, क्योंकि ये 2 डिग्री होगा और वो 1 डिग्री होगा। अब 2 डिग्री ज़्यादा स्टेबल होता है अल्काइल हैलाइड। चलो नेक्स्ट चलते हैं। इसके बाद एक बात और लिखेंगे पहले आप लोग। अगर मान लीजिए आपके पास है, सपोज that ये बेंजीन रिंग है, ठीक है, और यहाँ पर क्या लगा हुआ है, सी एच थ्री लगा हुआ है, यानी ये टॉलिन है, और साथ में क्या लिखा हुआ है, सी एल टू लिखा हुआ है, और यहाँ पर आपको जो रिएजेंट दिया गया है, यहाँ पर आपको डार्क दिया है और आयरन मान लीजिए कैटलिस्ट के रूप में दे दिया है, ठीक है। तो यहाँ पर क्या होगा कि जब डार्क रहेगा, जब डार्क रहेगा तो जो क्लोरीन रहेगा, ये सी एच थ्री यहाँ पर है, तो क्लोरीन बेंजाइलिक कार्बन पर न जुड़ते हुए एक बार ऑर्थो पर जाकर जुड़ेगा और एक बार कहाँ पर जाकर जुड़ेगा, पारा पर क्लोरीन जाकर जुड़ेगा, और साथ में क्या बनेगा, टू एच सी एल प्रोडक्ट बनेगा एक अलग से। आप सोच रहे होंगे कि यहाँ दो ही क्लोरीन है, तो एक क्लोरीन यहाँ गया, एक क्लोरीन यहाँ गया, दो, तो दो क्लोरीन यहाँ और कहाँ से आ गया, चार क्लोरीन। अरे ये बैलेंस नहीं है भाई, बैलेंस थोड़े किए हैं। आप जब क्लोरीन डाले होंगे तो क्लोरीन एक मॉलिक्यूल थोड़े डाले होंगे, दो चम्मच, चार चम्मच, दो एम एल, दस एम एल डाले होंगे कि नहीं डाले होंगे। जब दो चम्मच चार चम्मच डालेंगे तो उसमें लाखों करोड़ों मॉलिक्यूल्स होंगे ना क्लोरीन के यार।
उसी प्रकार टॉलिन लिए होंगे तो एक मॉलिक्यूल थोड़े लिए होंगे, बहुत सारा टॉलिन गया होगा। तो जब टॉलिन को क्लोरीन के साथ रिएक्ट करा रहे हैं और जब डार्क रख रहे हैं, अंधेरा है, जब लाइट का प्रेजेंस नहीं है, जब लाइट नहीं है, जब डार्क है, जब आप रिएक्शन करा रहे हैं तो ये जो क्लोरीन है वो बेंजाइलिक कार्बन पर जाकर नहीं जुड़ रहा है। ध्यान देने की जरूरत है, एक बार ऑर्थो पर एक बार पारा पर। इसका नाम होगा पी क्लोरोटॉलिन। क्या नाम होगा? पारा पर क्लोरो लगा है, टॉलिन भी है, इसको बोलेंगे पी क्लोरोटॉलिन। और यहाँ पर ऑर्थो पर है, इसको बोलेंगे ओ क्लोरोटॉलिन। अभी हमने क्या सिखाया, क्या सिखाया कि अगर लाइट के प्रति ना सेंसिटिव होता है, यानी अगर यही क्वेश्चन आपसे ये पूछा जाए, यहाँ पर सी एच थ्री दे दें और यहाँ सी एल टू दे दें और यहाँ पर लाइट कर दें, लाइट मतलब सनलाइट। कल क्लास में पढ़ा रहे थे, एक बच्चा बोला सर लाइट अगर भिक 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 करता रहेगा तब सर, मतलब ऑन ऑफ ऑन ऑफ होता रहेगा तब सर। लाइट मतलब यहाँ पे सनलाइट लेना हो, सनलाइट लेना तो भक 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 क्या करता रहेगा, क्या सवाल पूछते हो बताओ। <laughs> तो लाइट मतलब क्या है? सनलाइट। ठीक है, सवाल पूछना चाहिए, अच्छा लगता है। तो कहने का <laughs> मतलब क्या है, ये C H two C L यहाँ पर जाकर के जुड़ेगा और ये क्या बन जाएगा, क्लोरोफिनाइल मीथेन बन जाएगा। <laughs> क्या बन जाएगा? Chlorophenyl methane. <laughs> Chlorophenyl methane. कोई बात नहीं, बड़े प्यारे बच्चे हैं। <clears throat> तो ये आपके पास क्या हो गया, टॉलजीन। अब टॉलजीन को जब क्लोरीन के साथ कराएंगे और जब लाइट रहेगा तो यहाँ जाके जुड़ेगा, और जब डार्क रहेगा तो कहाँ जाके जुड़ेगा, बेंजीन के कार्बन पे जाकर के जुड़ेगा। तो ये ध्यान देना है लाइट और डार्क, क्यों? क्योंकि लाइट के प्रति ये जो बेंजाइलिक कार्बन होता है वो सेंसिटिव होता है। अभी तुरंत बताया आपको। चलिए इसको भी नोट करके कहीं पे लिख लीजिएगा, नहीं तो क्वेश्चन आया एग्जाम में घूम जाइएगा, बका जाइएगा, रटिएगा मत, समझिएगा। <clears throat> चलिए अब वापस आते हैं। अब आते हैं फ्रॉम अमाइंस। ये भी एक अच्छा है, बहुत इंपॉर्टेंट होता है सैंडमेयर रिएक्शन, पहले इसके बारे में बात करेंगे। देखिए अमाइन से भी हम क्लोरो, अभी तक हम लोग कहाँ से बनाए, बेंजीन से बनाए, टॉलिन से बनाए, मतलब बेंजीन से बनाए, मिथाइल बेंजीन से बनाए, इथाइल बेंजीन से बनाए, क्या बनाए, हेलो एरीन। उसी प्रकार अब हम एमाइन से भी बना सकते हैं। किससे बना सकते हैं? एमाइन से। अमाइंस क्या होता है? तो अगर आपके पास बेंजीन रिंग है और बेंजीन रिंग में कहीं पर भी, कोई ज़रूरी नहीं, किसी भी छः में से किसी भी कार्बन पर अगर एन एच टू लगा हुआ हो तो इसको क्या कहते हैं? एनिलीन कहते हैं। क्या कहते हैं? एनिलीन। ये भी एक तरह का अमाइन है, ये भी क्या एक तरह का अमाइन है। अमाइन क्या होता है? देखो ये आपके पास अमोनिया है, क्या है ये आपके पास? अमोनिया है। और अमोनिया में क्या होगा, अमोनिया से यदि एक हाइड्रोजन को हटाकर अगर कोई अल्काइल या एराइल ग्रुप लगा दें, यानी आर एन एच टू बना दें, तो ये अमोनिया क्या बन जाता है? अमाइन बन जाता है। अभी नाइट्रोजन से एक कार्बन जुड़ा है तो इसको वन डिग्री अमाइन कहेंगे।
समझ में आ रहा है? तो अमोनिया में NH3 होता है, तो तीन हाइड्रोजन में से यदि किसी हाइड्रोजन को हटाकर वहां कार्बन का ग्रुप लगा दिया जाए तो वो अमोनिया अमाइन बन जाता है। तो अमाइन समझ में आया क्या हुआ? तो यहाँ पर देखो नाइट्रोजन के साथ तीन हाइड्रोजन के बदले दो ही हाइड्रोजन है और एक हाइड्रोजन के बदले कार्बन वाला कंपाउंड जुड़ा हुआ है, इसको क्या कहते हैं? बेंजीनामाइन। और बेंजीन पर अमाइन लगा है तो इसको बेंजीनामाइन कहते हैं, लेकिन इसका दूसरा नाम, फेमस नाम होता है एनिलीन। इसको आप बेंजीनामाइन भी कह सकते हैं। क्या कह सकते हैं? बेंजीन पर अमाइन लगा है तो इसको आप बेंजीनामाइन भी कह सकते हैं। ठीक है, चलते हैं अब आगे। अमाइन से भी कैसे बना सकते हैं? तो अमाइन का पहले डाइजोटाइजेशन करेंगे, सैंडमेयर रिएक्शन पढ़ना है हम लोग को, लेकिन उससे पहले आपको समझना पड़ेगा कि डाइजोनियम सॉल्ट कैसे बनता है। जब डाइजोनियम सॉल्ट बनाना सीखेंगे तब उसके बाद आगे आपको सैंडमेयर समझ में आएगा। तो अपनी कॉपी में इसको नोट डाउन करेंगे, अमाइंस हेडिंग देंगे, अमाइन से हेलोएरिन बनाएंगे, इसको लिखेंगे ये बात को, और इसको भी कहीं लिख लेंगे एनिलीन क्या होता है, अमोनिया से अमाइन कैसे बनता है। चलते हैं नेक्स्ट। अब हम सीखने जा रहे हैं, आपको डाइजोटाइजेशन बताने जा रहे हैं कि डाइजोटाइजेशन ये भी बहुत इंपॉर्टेंट होता है। वैसे तो अमाइन में पढ़ना ही है, लेकिन इसके ऊपर हेडिंग देना है आपको डाइजोटाइजेशन। क्या लिखना है? डाइजोटाइजेशन। डाइजोटाइजेशन क्या होता है? Process of formation, process of formation of diazonium salt, process of formation of diazonium salt. Diazonium salt बनाने की प्रक्रिया को डाइजोटाइजेशन कहा जाता है। Process of formation of diazonium salt, diazonium salt बनाने की प्रक्रिया को डाइजोटाइजेशन कहा जाता है। डाइजोनियम सॉल्ट क्या होता है ध्यान समझेंगे। डाइजोनियम सॉल्ट जो है di plus azone plus em से मिलकर बना हुआ है। तो डाई का मतलब होता है टू, और कहीं एजोन लिखा है ए जेड ओ एन, तो एजोन का मतलब नाइट्रोजन होता है, और कहीं अगर ई एम लिखा हुआ है तो ई एम का मतलब पॉजिटिव चार्ज होता है। ई एम का मतलब क्या होता है? Positive charge. और सॉल्ट बोल रहा है तो सॉल्ट क्या होता है? जिसमें पॉजिटिव और नेगेटिव दोनों हो। तो डाइजोनियम सॉल्ट अगर कहीं बोला बोला जाए, ठीक है, तो इसका मतलब समझ जाइएगा कि दो नाइट्रोजन है और दो नाइट्रोजन पर पॉजिटिव चार्ज लगा हुआ है और इसको बनाना है। इसके लिए क्या करते हैं हम लोग, पहले हम आपने क्या लिया, एनिलीन लिए हैं। क्या लिए हैं ये आप अपने पास? एनिलीन लिए हैं, और इस एनिलीन का डाइजोटाइजेशन कराए हैं। एग्जाम में बहुत इंपॉर्टेंट है ये, डाइजोटाइजेशन का रिएजेंट क्या होता है, तो N A N O two, इसको सोडियम नाइट्राइट कहते हैं। क्या कहते हैं? सोडियम नाइट्राइट कहते हैं। और ये आपके पास हैलोजन एसिड है, H C L, H B R, H F, ऐसा है, एच एक्स। और इसको दो सौ तिहत्तर से दो सौ अठहत्तर का मतलब है कि जीरो डिग्री सेल्सियस से पाँच डिग्री सेल्सियस तक गर्म करेंगे। पाँच डिग्री बहुत कम तापमान है। तो सोडियम नाइट्राइट, देखो एक्चुअल में होता क्या है समझिए ध्यान से पहले।
ये जो सोडियम का बना हुआ प्रोडक्ट है सोडियम नाइट्राइट, ये हाईली अनस्टेबल होता है, हाईली अनस्टेबल होता है रूम टेम्परेचर पर, यानी ये रूम टेम्परेचर पर एग्जिस्ट नहीं करता है, तुरंत इसमें क्या हो जाएगा, रिएक्ट कर जाएगा, एक्सप्लोजिव धमाकेदार। तो इसको कंट्रोल करके रखने के लिए इसको हाइड्रोक्लोरिक एसिड या एचबीआर में डुबो करके रखा जाता है। जैसे आपने सुना होगा कि सोडियम को भी केरोसिन में डिप्ड करके रखा जाता है ताकि वो कंट्रोल्ड मैनर में रहे, रिएक्ट नहीं करे, ऑक्सीडाइज नहीं हो। तो उसी प्रकार से सोडियम नाइट्राइट को HCl या HBr में डुबो करके रखा जाता है। ज़रूरत आपको NaNO2 की है, लेकिन ये अकेले नहीं रहता है रूम टेम्परेचर पर, इसलिए उसको ठंडा रख रहे हैं और टेम्परेचर बहुत ज़्यादा नहीं ले रहे हैं। यानी ये आप लेना है तो ये साथ में कॉम्प्लीमेंट्री है, इसमें ये डुबो करके रखा जाता है। तो ये दोनों को मिला करके रखने की वजह से ये क्या होता है, ये HNO2 बन जाता है। तो अगर आपके क्वेश्चन में इसको कहते हैं नाइट्रस एसिड, HNO3 रहता तो उसको नाइट्रिक बोलते हैं, और HNO2 है तो क्या बोलेंगे, नाइट्रस बोला जाता है। तो ध्यान देने की जरूरत है कि NaNO2 plus HX लिखा रहे आपके क्वेश्चन में, या इसके बदले आपके पास क्या लिखा रहे, HNO2 लिखा रहे, तो दोनों का मतलब सेम ही होता है, क्योंकि NaNO2 और HX मिलकर के क्या बना देते हैं, HNO2। तो अगर डाइजोटाइजेशन कराना हो और ये रिएजेंट आप अगर खोज रहे हैं क्वेश्चन पेपर में और ये ना दे करके ये दिया हुआ हो तो भी घबराने की ज़रूरत नहीं है। हमने क्या कहा कि ये रूम टेम्परेचर पर एग्जिस्ट नहीं करता है, तो इसको हाइड्रोक्लोरिक एसिड में डुबो करके रखते हैं ताकि ये कंट्रोल्ड मैनर में रहे, शांत रहे। और ये दोनों को मिला के रखने की वजह से ये दोनों मिलकर क्या बन जाते हैं, नाइट्रस एसिड बन जाते हैं। समझ में आया? तो आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं डायरेक्टली या फिर आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। तो क्वेश्चन में ये लिखा रहे चाहे ये लिखा रहे, घबराना नहीं है, अलग-अलग किताबों में चीज़ें अलग-अलग रहती हैं, ठीक है। तो मैंने क्लियर कर दिया कि ये ऐसा क्यों होता है। अब ये आपके पास एनिलीन है, जब डाइजोटाइजेशन कराते हैं तो जिस कार्बन पर NH2 लगा था वहां पर क्या हो जाता है, N2 plus X minus. दो नाइट्रोजन है, डाइएजोन है और उसमें प्लस लगा हुआ है नाइट्रोजन पर, इसलिए डाइजोनियम, और हैलोजन है इसलिए उसको क्या कह रहे हैं, हेलाइड। और ये बेंजीन पर लगा हुआ है डाइजोनियम हेलाइड, इसलिए क्या कह रहे हैं, बेंजीन डाइजोनियम सॉल्ट या बेंजीन डाइजोनियम हेलाइड कह रहे हैं। इसको सॉल्ट भी कह सकते हैं क्योंकि इसमें प्लस और माइनस दोनों चार्ज अवेलेबल हैं एक साथ, ठीक है। इसको लिख लेंगे डाइजोटाइजेशन क्या होता है, तो डाइजोनियम सॉल्ट बनाने की प्रक्रिया को डाइजोटाइजेशन कहते हैं। ये जो बेंजोन, बेंजीन डाइजोनियम हेलाइड बनाए हैं ये फ्रेशली प्रिपेयर्ड रहता है, ये इससे आप दुनिया का कोई भी एरोमेटिक प्रोडक्ट बना सकते हैं। ये ऐसा ज़बरदस्त इंटरमीडिएट है, यानी आपको कोई भी एरोमेटिक कंपाउंड बनाना हो तो आप इससे बहुत आसानी से बना सकते हैं।
इसीलिए जब भी कभी आपको एरोमेटिक प्रोडक्ट बनाना हो तो ये आपको बनाने आना ही चाहिए, इसलिए ये बहुत इंपॉर्टेंट रिएक्शन है डाइजोटाइजेशन। तो कभी भी आपके पास एनिलीन हो, इसका डाइजोटाइजेशन कर दीजिए तो क्या बन जाएगा, डाइजोनियम साल्ट बनेगा। इस डाइजोनियम साल्ट से दुनिया का कोई भी एरोमेटिक कंपाउंड बनाया जा सकता है। समझ में आ रहा है बात? ये कभी भी स्टोर करके नहीं रखा जा सकता है क्योंकि ये बहुत हाईली अनस्टेबल होता है। ये जो बनता है ये क्या होता है, बहुत हाईली अनस्टेबल होता है। इसको आप रूम टेम्परेचर पर नहीं रख सकते हैं। जीरो से पाँच डिग्री सेल्सियस में आप दो चार मिनट के लिए ही आप इसको रिजर्व करके, प्रिजर्व करके रख सकते हैं। उससे ज़्यादा देर तक ये स्टोर नहीं रह सकता है, ये तुरंत अपने आप को रिएक्ट करके कुछ और बन जाता है। इसलिए हमेशा ध्यान रखिएगा, कभी भी आपको लेबोरेटरी में बोला जाए, क्वेश्चन में आपके टीचर बोले स्कूल में, जरा जाओ तो वहाँ पे देखो डाइजोनियम साल्ट कहाँ रखा है, खोज के लाओ तो, तो आप तुरंत समझिएगा कि डाइजोनियम साल्ट कभी भी लैब में स्टोर करके रखा नहीं जा सकता है। डाइजोनियम साल्ट हमेशा फ्रेशली प्रिपेयर्ड होता है क्योंकि ये हाईली अनस्टेबल होता है। समझ में आ रहा है बात? हाँ, तो आपको ये बनाने आना चाहिए। तो आपके पास एनिलीन है, इसका डाइजोटाइजेशन करेंगे तो बेंजीन डाइजोनियम साल्ट, ये जो बेंजीन डाइजोनियम साल्ट होता है ये क्या होता है, हाईली अनस्टेबल होता है। At R T, R T का मतलब होता है रूम टेम्परेचर, रजनीगंधा तुलसी नहीं समझिएगा, highly unstable at room temperature, इसलिए इसको स्टोर करके नहीं रखा जाता है, ये हमेशा फ्रेशली प्रिपेयर्ड रहता है। तो डाइजोटाइजेशन का रिएजेंट ये, इसको लिख लेंगे कॉपी में। आगे चलते हैं, इसके बाद इसका स्क्रीनशॉट ले लें बच्चों, फिर आगे चलेंगे प्यारे। ठीक है, हो गया, ओके। नेक्स्ट, इसके बाद अब हम लोग पढ़ेंगे सैंडमेयर रिएक्शन। अब आपको समझ में आना चाहिए कि सैंडमेयर रिएक्शन क्या होता है। ठीक है, ध्यान समझेंगे सैंडमेयर रिएक्शन क्या होता है। देखिए सैंडमेयर रिएक्शन आपको हर चैप्टर में मिलेगा, आपको हेलो एल्केन चैप्टर में भी मिलेगा, आपको अल्कोहल चैप्टर में भी मिलेगा, आपको अमाइंस चैप्टर में भी मिलेगा, मतलब जितना भी ऑर्गेनिक का चैप्टर है, एल्डिहाइड, कीटोन, सब में आपको सैंडमेयर देखने को मिलेगा। और सैंडमेयर अगर नाम सेम है तो रिएक्शन भी सब में सेम होगा, इसलिए कंफ्यूज होने की ज़रूरत नहीं है। समझ में आ गया? तो सैंडमेयर रिएक्शन होता क्या है, जब आपके पास बेंजीन डाइजोनियम सॉल्ट हो, क्या हो आपके पास, बेंजीन डाइजोनियम सॉल्ट हो, तो बेंजीन डाइजोनियम सॉल्ट को कॉपर के हेलाइड के साथ, कॉपर के सॉल्ट के साथ, इसको कहते हैं C U two X two, यानी अगर C U two C L two ले सकते हैं आप, C U two B R two ले सकते हैं आप। यहाँ पर एक्स के जगह पर आप सिर्फ और सिर्फ क्लोरीन या ब्रोमीन ही ले सकते हैं, आप फ्लोरीन या आयोडीन वाले कंपाउंड सैंडमेयर से नहीं बना सकते हैं। सैंडमेयर से बनाने के लिए दूसरा व्यवस्था करना पड़े उसको। अगर फ्लोरीन और आयोडीन वाला हेलोएरिन बनाना है तो सैंडमेयर से नहीं, वो दूसरे तरीके से रिएक्ट करता है, परंतु बेंजीन डाइजोनियम साल्ट से उसको भी बना सकते हैं। ठीक है, तो ये बेंजीन डाइजोनियम साल्ट है। यहाँ पर आप C U two C L two ले सकते हैं। अगर यहाँ दो कॉपर ले रहे हैं तो दो हैलोजन लेना है, और अगर एक कॉपर ले रहे हैं तो उसके साथ एक ही हैलोजन लेना है, लेकिन इसके साथ आपको एच सी एल का पेयर लेना पड़ेगा। हाइड्रोक्लोरिक एसिड, इसको कहा जाता है कॉपर का सॉल्ट। आप समझिए ध्यान से, सैंडमेयर रिएक्शन में आप क्या लेते हैं, कैटलिस्ट के तौर पर कॉपर का सॉल्ट लेते हैं, साथ में आप हैलोजन एसिड लेते हैं। यहाँ पर जो भी हैलोजन लेंगे वो आएगा। यहाँ पर ध्यान देने की ज़रूरत है, अगर यहाँ C U C L H C L लिए हैं तो यहाँ पर क्लोरीन आएगा, अगर C U B R H B R लिए हैं तो यहाँ पर क्या आ जाएगा, ब्रोमीन आ जाएगा। मतलब जो भी यहाँ लोगे एक्स के जगह पर जो भी लोगे वो एक्स के जगह पर यहाँ पर आ जाएगा। देखते हैं आगे है क्या लिखा हुआ, नहीं लिखा हुआ है तो हमको यहीं पे समझाना पड़ेगा। जैसे मान लीजिए आपके पास क्या है, ध्यान समझिएगा, सैंडमेयर रिएक्शन में क्या होता है, बहुत इंपॉर्टेंट रिएक्शन है। एन टू प्लस और सी एल माइनस है, सपोज that example दे रहे हैं, और आपने यहाँ पर ले लिया है C U two C L two, या फिर इसके जगह पर आप अगर चाहते हैं कि एक कॉपर एक क्लोरीन वाला लें, सी यू सी एल लें, तो इसके साथ आपको अलग से एच सी एल लेना पड़ेगा। तो C U C L plus H C L ले लें, या फिर एक ही साथ क्या ले लें, C U two C L two ले लें। ऐसा करने से इस बेंजीन रिंग पर जहां पर N two plus C L minus लगा है वहां पर जाकर क्लोरीन जुड़ जाएगा और क्लोरोबेंजीन अलग हो जाएगा और नाइट्रोजन गैस आपका अलग हो जाएगा। यहाँ पर एक बात ध्यान देने की ज़रूरत है कि अगर यहाँ पर ये जो क्लोरीन आया वो कौन सा क्लोरीन आया, सी यू सी एल वाला आया कि एच सी एल वाला आया। तो ध्यान देना है कि यहाँ जो आप एच सी एल ले रहे हैं इसमें जो हैलोजन रहेगा वो वाला हैलोजन यहाँ पर आएगा। यहाँ सी यू सी एल का क्लोरीन नहीं आया है, यहाँ पर एच सी एल का क्लोरीन गया है। जैसे मेरे कहने का मतलब है प्यारे कि अगर मान लीजिए कि आपके पास क्या है, N two plus C L minus है, suppose that N two plus C L minus है, और मैंने ये पढ़ा के आपको भेजा C U C L plus H B R आपके एग्जाम में आ गया और बोला कंप्लीट द फॉलोइंग. तुम तो रट के गए हो C U C L H C L रहेगा तो क्लोरीन जोड़ देंगे। अब सी यू सी एल और एच बी आर हो जाएगा तो क्या हो जाएगा, तो ध्यान देना है कि उस कंडीशन में भले ही सी यू सी एल हो वो कैटलिस्ट है, यहाँ जुड़ेगा तो आपका ब्रोमीन और साथ में क्या बाहर हो जाएगा, एन टू आपका बाहर होगा। तो कहने का मतलब है कि जो हैलोजन एसिड का जो हैलोजन रहेगा वो वहाँ पर जाकर के रिप्लेस होता है, एक्सचेंज होता है। समझ में आ गया? तो ये चीज़ ध्यान देना है कि डाइजोनियम साल्ट अगर है तो यहाँ क्लोरीन बनेगा, अगर C U two C L two B R two लिए हैं तो क्या बनेगा, ब्रोमोबेंजीन बनेगा, या C U B R plus H B R लिए हैं तो क्या बनेगा, ब्रोमोबेंजीन बनेगा, या उस प्रकार से अगर लिए हैं तो ब्रोमो। इसको भी कहीं पे नोट करके लिखिएगा, ध्यान समझने की जरूरत है कि वहां पे ब्रोमीन कहाँ से जाता है, सी यू सी एल वाला क्लोरीन जाता है या एच सी एल वाला क्लोरीन जाता है, ध्यान से समझिएगा, ठीक है।
तो ये हो गया, यही है आपका सैंडमेयर रिएक्शन। इससे आप क्या बना सकते हैं, क्लोरो या ब्रोमो अराइल हैलाइड बना सकते हैं, ठीक है। यानी कि आप, अ, इसको क्या कह सकते हैं, क्लोरोबेंजीन या ब्रोमोबेंजीन बना सकते हैं इस तरीके से। आयोडोबेंजीन और फ्लोरोबेंजीन बनाने के लिए कॉपर के सॉल्ट लेने की ज़रूरत नहीं होता है, बिकॉज आयोडो और फ्लोरीन बहुत अलग तरीके से रिएक्ट करते हैं। तो इसको भी अपने कॉपी में, एक मिनट, इसको स्क्रीनशॉट ले लीजिए आप, इसको एग्जाम्पल लिख लीजिएगा, ये वाला एग्जाम्पल लिखेंगे एग्जाम्पल वन और इसको लिखेंगे एग्जाम्पल टू। इसको क्या लिखेंगे, एग्जाम्पल टू। सैंडमेयर के अंदर दो एग्जाम्पल लिख लेंगे, या तो सी यू, इसको भी लिख ले एग्जाम्पल वन और इसको लिखें एग्जाम्पल टू। चलो इसका स्क्रीनशॉट ले लो, फिर आगे चलते हैं। <clears throat> नेक्स्ट, अब इसके बाद क्या है, अगर आयोडीन वाला बनाना हो तो उसके लिए हमें क्या करना पड़ता है बच्चों, अगर आयोडीन वाला बनाना है तो कॉपर साल्ट लेने की ज़रूरत नहीं है। सिंपली क्या करना है, जो आपने बेंजीन डाइजोनियम साल्ट लिया है इसमें पोटेशियम आयोडाइड डाल करके थोड़ा सेक कर देंगे और शेक करके थोड़ा गर्म करके सेक कर देंगे तो उससे क्या हो जाएगा, ये आपके पास आयोडोबेंजीन बन जाएगा। यहाँ पर ये आयोडीन लगा हुआ है, अगर आपको नहीं दिखाई दे रहा है तो आपको हम बता दें कि यहाँ पर आयोडीन लिखा हुआ है। ये क्या लिखा हुआ है, आयोडीन लिखा हुआ है। तो ये आयोडोबेंजीन, जैसे फ्लोरो और क्लोरो बनाने के लिए आपने क्या लिया, C U two C L two लिए ना, अगर यहाँ C U two B R two लेते तो क्या बन जाता, सी एल टू की जगह बी आर टू लेते तो ब्रोमोबेंजीन बनता। उसी प्रकार अगर आयोडोबेंजीन बनाना है तो आयोडोबेंजीन बनाने के लिए मैं कह रहा हूँ C U two I two नहीं लेना है, ये एग्जिस्ट नहीं करता है। इसके अलावा आप C U I plus H I भी आपको नहीं लेना है, इतना करने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि ये ऑलरेडी बहुत रिएक्टिव होता है, ये भी हाईली अनस्टेबल है और ये भी रिएक्टिव है, तो इतना कुछ करने का ज़रूरत नहीं है। सिर्फ पोटेशियम आयोडाइड लीजिए, इससे ही आपका काम बन जाएगा और ये आयोडोबेंजीन बन जाता है। इसी प्रकार अगर मान लीजिए हमको फ्लोरोबेंजीन बनाना है, बेंजीन डाइजोनियम साल्ट से फ्लोरोबेंजीन बनाना है तो कैसे बनाएंगे, और इसमें नहीं दिया हुआ है, चलिए तो कैसे बनाएंगे उसको देखते हैं। मान लीजिए अगर आपके पास फ्लोरोबेंजीन बनाना है और ये आपके पास क्या है, इसको भी कहीं लिख लेंगे अपने कॉपी में, एन टू प्लस और एक्स माइनस है और फ्लोरोबेंजीन बनाना है तो आपको जो रिएजेंट यूज़ करना है वो आपको लेना है एच बी एफ फोर। इसको बोलते हैं फ्लोरोबोरिक एसिड। बोलो क्या कहते हैं, फ्लोरोबोरिक एसिड कहते हैं, फ्लोरोबोरिक एसिड। और जब आप फ्लोरोबोरिक एसिड का इस्तेमाल करेंगे तो ऐसा करने से क्या होगा, जो बेंजीन रिंग पर जहां N two plus X minus है वहां पर फ्लोरीन आकर जुड़ जाएगा फ्लोरोबेंजीन और इस प्रकार से नाइट्रोजन बाहर हो जाएगा। तो फ्लोरोबेंजीन बनाने के लिए भी कॉपर सॉल्ट लेने की ज़रूरत नहीं है और आयोडोबेंजीन बनाने के लिए भी कॉपर सॉल्ट लेने की ज़रूरत नहीं है। तो फ्लोरोबेंजीन बनाना है तो एच बी एफ फोर लेना है और आयोडोबेंजीन बनाना है तो के आई लेना है। इसको भी अपने कॉपी में नोट डाउन करेंगे। तो फ्लोरोबेंजीन कैसे बनता है, आयोडो कैसे बनता है और क्लोरोब्रोमो कैसे बनता है, ये क्लियर हो गया। ठीक है, चलो नोट डाउन करो फिर आगे बात करेंगे। हो गया है ना प्यारे, इसको लिखो।
चलो नेक्स्ट, अब गैटरमैन रिएक्शन क्या होता है? वैसे तो एनसीईआरटी बुक में ये गैटरमैन रिएक्शन नहीं लिखा है, लेकिन गैटरमैन रिएक्शन आपको किसी चैप्टर में पढ़ना ही पढ़ना है। और जैसे डाइजोनियम सॉल्ट से आप हेलो एल, अ, मतलब, हेलो एरीन बनाते हैं, उसी प्रकार गैटरमैन रिएक्शन से भी आप क्या कर सकते हैं, हेलो एरीन बना सकते हैं डाइजोनियम से। बस फर्क क्या है, वहाँ पर आप सैंडमेयर में जो रिएजेंट लेते थे, दोनों में डिफरेंस क्या है ध्यान समझो। सैंडमेयर में आप क्या लेते थे, जो रिएजेंट लेते थे, तो सैंडमेयर में जो आप रिएजेंट लेते थे वो कॉपर सॉल्ट लेते थे। क्या लेते थे? कॉपर सॉल्ट लेते थे। यानी कहने का मतलब है कि आप C U two C L two लेते थे, या फिर आप क्या लेते थे, C U C L plus H C L लेते थे। या तो ये पेयर लेते थे या ये पेयर लेते थे। कॉपर का सॉल्ट लेते थे, कॉपर होना ज़रूरी होता था सॉल्ट के फॉर्म में। लेकिन जब आप गैटरमैन ले रहे हैं तो आप कह सकते हैं कि ये जो गैटर है, G A double T R, Gattermann में जो आप रिएजेंट लेते हैं, यहाँ पर कॉपर सॉल्ट लेने की ज़रूरत नहीं है, सिर्फ कॉपर पाउडर ही पर्याप्त है। यानी कॉपर का पाउडर जो है, अब कॉपर ही क्यों लेते हैं ये बात तो हम आपको पी ब्लॉक में पढ़ाएंगे, जब वहाँ पढ़ाएंगे, सब यहीं पढ़ाएंगे ऑर्गेनिक में, तो इनऑर्गेनिक में क्या पढ़ाएंगे, वहाँ भी तो कुछ बचना चाहिए ना। तो गैटरमैन में जो, यहाँ तो लेक्चर लंबा होता चला जाएगा, गैटरमैन में जो रिएजेंट लेते हैं वो सिर्फ कॉपर पाउडर लेना है और साथ में क्या लेना है, हैलोजन। यहाँ C U C L H C L लेते थे, यहाँ C U C L H C L नहीं, सी यू एच सी एल लेना है। एक्चुअल में, एक्चुअल में है क्या ये गैटरमैन, डिफरेंस कोई खास नहीं है। एक्चुअल में गैटरमैन को ही कहा जाता है मॉडिफाइड सैंडमेयर इक्वेशन, यानी मॉडिफाइड का मॉडिफाइड सैंडमेयर है ये। सैंडमेयर को ही थोड़ा मॉडिफाई कर दिया गया है गैटरमैन, बाकी कुछ है नहीं, बहुत दिमाग लगाने की ज़रूरत नहीं है, तो आपको कंफ्यूज होने की ज़रूरत नहीं है। गैटरमैन और सैंडमेयर में क्या डिफरेंस है, बस ये दिमाग में रखना है कि सैंडमेयर के लिए जो रिएजेंट यूज़ करते हैं वो कॉपर सॉल्ट लेते हैं, जबकि गैटरमैन के लिए सिर्फ कॉपर पाउडर ही पर्याप्त है, आपको सॉल्ट लेने की उसकी ज़रूरत नहीं होती है। ठीक है, इसको भी नोट डाउन कर लीजिए, गैटरमैन रिएक्शन और सैंडमेयर में क्या डिफरेंस है, इसको भी नोट करके लिख लेंगे। डिफरेंस कोई डिफरेंस नहीं है, खाली हल्का सा डिफरेंस है, ना के बराबर। चलो नेक्स्ट आगे चलते हैं। और इसके बाद एक लास्ट रिएक्शन है आज के लेक्चर का, फ्रॉम फेनॉल। फेनॉल से कैसे बना सकते हैं? फेनॉल क्या होता है, बेंजीन रिंग पर OH लगा हो तो उसको फेनॉल कहा जाता है। देखिए फेनॉल जो है वो दो शब्दों के मिलने से बना है बच्चों, फेन प्लस ऑल। और फेन कहीं पे लिखा हो तो फेन का मतलब झाग नहीं समझना है, बेंजीन रिंग को फेन कहा जाता है। बेंजीन को क्या कहा जाता है, फेन कहा जाता है। और अगर उसमें अल्कोहल लगा हो तो उसको फेनॉल कहते हैं। तो कभी भी फेनॉल से भी अगर आपको हेलो एरिन बनाना हो तो आप पी सी एल थ्री या पी एक्स, यानी कहने का मतलब है कि आप पी एक्स थ्री या पी एक्स फाइव यानी फास्फोरस ट्राई हेलाइड या फास्फोरस पेंटा हेलाइड की मदद से भी आप बना सकते हैं। अगर आप यहाँ पर पी सी एल फाइव लिए हैं तो P O C L three बना है। अगर आप यहाँ पर पी एक्स थ्री लिए होते तो आपका क्या बनता, अगर आप पी एक्स थ्री लिए होते तो आपके पास क्या बनता, ये बनता, और साथ में आपके पास एच थ्री पी ओ थ्री बन जाता।
इसको बोलते हैं हाइपोफॉस्फोरस एसिड या सिंपली फॉस्फोरस एसिड कहा जाता है। और इसको क्या कहा जाता है? फॉस्फोरस ऑक्सीक्लोराइड, बता चुके हैं पहले भी। इसको क्या कहा जाता है? फॉस्फोरस ऑक्सीक्लोराइड कहा जाता है, फॉस्फोरस ऑक्सीक्लोराइड। और इसको क्या कहा जाता है? फॉस्फोरस एसिड कहा जाता है, ठीक है। तो PCl5 लेंगे तो ऐसे रिएक्ट करेगा, और अगर PX3 लेंगे तो ऐसे रिएक्ट करेगा। समझ में आया? हाँ, एक X मतलब यहाँ क्लोरीन लेंगे, PCl3 अगर लेते, समझने का मतलब ये समझिए आप कि PCl5 की जगह पर आप क्या लिए होते? PCl3 लिए होते तो ऐसे रिएक्ट करता, PCl5 लिए हैं तो ऐसे रिएक्ट करेगा, ठीक है। तो फेनॉल से भी आप हेलोएरीन बना सकते हैं। यहाँ पर आपका खार खत्म हुआ, method of preparation of haloalkane and haloarene preparation खत्म हो गया है। अब इसके बाद हम लोग आगे चलेंगे और अगली क्लास में हम लोग जब मिलेंगे तो हम लोग क्या पढ़ेंगे बच्चों? फिजिकल प्रॉपर्टीज पढ़ेंगे। क्या पढ़ेंगे? फिजिकल प्रॉपर्टीज पढ़ेंगे। और physical properties of haloalkane and haloarene के बाद केमिकल रिएक्शंस पढ़ेंगे। उसके बाद ये चैप्टर ऑलमोस्ट खत्म हो जाएगा, ठीक है। तो अभी और तीन चार पाँच लेक्चर चलेगा, उसके बाद ये अभी ख़त्म होगा, ठीक है। आशा करते हैं आप लोगों को समझ में आ रहा होगा। इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए, ठीक है। आप लोग चीज़ों को सीख रहे होंगे, आप अगर सीख रहे हैं यही मेरे लिए काफ़ी है। Thank you.